हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani ports की, और यहाँ पर अभी देखें तो मंगल शुक्रवार को जो है डेढ़ परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोजिंग रही। आने वाला हफ्ता कैसा रह सकता है वो हम देखेंगे मंगलवार और पूरे हफ्ते की बात करेंगे। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। इसके ऊपर हम टाइम टू टाइम जो है टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, साथ साथ डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं। प्रीवियस वीडियो हमारा देख सकते हैं, उसके अंदर भी ऐसे स्टॉक शेयर करते हैं जिसके अंदर आने वाले समय में तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। और तो सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी ज़रूर करें अगर आपको अच्छा लगे तो। चलिए आगे यहाँ पर देखें तो अभी इसका जो प्राइस है ये बिल्कुल बीच में खड़ा है। ये यहाँ पर इसने तेरह सौ साठ रुपये का एक हाई बनाया था, नीचे में जो है एक ग्यारह सौ नब्बे रुपये के आसपास का लो बनाया था। बिल्कुल प्राइस अभी बीच के आसपास जो है चल रहा है। तो अभी जिस लेवल के ऊपर है ये एक रजिस्टेंस एरिया भी बन सकता है। अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि मार्केट की अगर बात करें तो मार्केट का इफेक्ट इसके ऊपर ज़्यादा पड़ सकता है। और मार्केट की अगर बात करें तो निफ्टी के अंदर बाईस हज़ार और दो सौ पच्चीस का लेवल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल मुझे दिख रहा है। अगर इस लेवल को निफ्टी पार करता है, वहाँ पर क्लोजिंग देता है, तो एक नया लाइफ टाइम हाई बनाने की पॉसिबिलिटी रह सकती है। अदरवाइज थोड़ा सा और कंसोलिडेशन हो सकता है। तो मार्केट में कंसोलिडेशन रहा तो इसके अंदर भी थोड़ा सा कंसोलिडेशन रह सकता है। अभी यहाँ पर एक चीज़ पॉजिटिव दिख रही है, फाइव और नाइन डेज का जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर इसने इस शुक्रवार को क्लोजिंग दी है, क्योंकि यहाँ से जब ये करेक्शन स्टार्ट हुआ था इसके ऊपर ये नहीं क्लोज हो पा रहा था। लेकिन इसको इन दोनों ही मूविंग एवरेज को फास्ट मूविंग एवरेज भी कह सकते हैं। तो स्ट्रेंथ तो इसके अंदर वापस लौटी है, लेकिन ये लेवल जिस लेवल के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है बिल्कुल वहीं पर पिछली बार इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया था जब इसके अंदर ये तेज़ी आ रही थी। तो इस लेवल को अगर ये पार करता है कंटिन्यू तो वापस से तेज़ी की संभावना रह सकती है। और अगर लेवल की भी हम बात करेंगे, पंद्रह मिनट का चार्ट देखें तो यहाँ पर भी अगर देखें तो सवेरे जो है शुक्रवार को सुस्ती भरा माहौल था, उसके बाद ये दोपहर के बाद तेज़ी आई थी। तो ये थोड़ा सा अच्छी एक पॉजिटिवनेस यहाँ पर दिख रही है। अब यहाँ पर वीकली चार्ट की अगर बात करें थोड़ा सा लंबे समय की, तो यहाँ पर एक जो है तेज़ी का पैटर्न दिख रहा है। पैटर्न कौन सा है? हायर हाई और हायर लो का एक चैनल ही दिख रहा है। यहाँ पर अगर देखें तेज़ी, उसके बाद कंसोलिडेशन, फिर तेज़ी, फिर कंसोलिडेशन, फिर तेज़ी, और अब ये वापस से कंसोलिडेशन चालू हुआ है। तो यहाँ पर भी अगर देखेंगे एक चीज़ के पिछला हाई जो इसने बनाया उसको जब पार करता है तब इसके अंदर तेज़ी आती है। फिर यहाँ पर भी वही सिचुएशन रही और यहाँ पर भी वही सिचुएशन है जो कि तेरह सौ साठ रुपये के आसपास का इसने हाई बनाया था। ये लेवल ज़्यादा दूर नहीं है। अगर इस लेवल को पार करता है, वहाँ पर क्लोजिंग देता है, तो नेक्स्ट इसका टारगेट या फिर पॉसिबल टारगेट की अगर बात करें तो ये पंद्रह सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। लेकिन उसके लिए कुछ लेवल्स को ये पार कर दे तो वो अच्छा रह सकता है। साथ साथ वो जो हमने निफ्टी की बात की वो लेवल भी उसके ऊपर भी नजर रख सकते हैं बाईस हज़ार दो सौ पच्चीस के आसपास का। और यहाँ पर जो है पिछली बार इसने कंसोलिडेशन रहा था, प्रॉफिट बुकिंग आई थी, थोड़ी सी छोटी प्रॉफिट बुकिंग आई थी, और यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई, जैसे कि ये कैंडल को आप देख सक देखें तो। साथ साथ इसका जो फाइव वीक का मूविंग एवरेज है इसको भी पार करना जरूरी यहाँ पर ये दिख रहा है, अभी इसके आसपास ही काम कर रहा है। अब आगे देखें यहाँ पर बुलिंजर बैंड को, तो यहाँ पर भी जो है ये इंडिकेटर भी काफ़ी यूजफुल रह सकता है। डेली चार्ट है इसका, तो यहाँ पर भी इसकी जो ये निचली लाइन है वहाँ पर इसको अभी शॉर्ट टर्म की बात करें तो सपोर्ट मिल सकता है जो कि बारह सौ बीस के आसपास है। मिडिल लाइन जो है, क्योंकि इसके नीचे अभी मिडिल लाइन के नीचे है तो मिडिल लाइन के आसपास इसको जो है एक रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन अगर इस जैसे ही मिडिल लाइन के ऊपर इसने क्लोजिंग दी तो वापस से ये ऊपरी लाइन तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है, जैसे कि यहाँ पर ये गया था। और ये जो लाइन है तकरीबन तेरह सौ सत्तर के आसपास है, जहाँ पर इसने प्रीवियसली भी एक हाई बनाया था। तो ये मतलब कि अगर इस लेवल को यानी कि तेरह सौ रुपये के आसपास को भी इसके ऊपर भी नज़र रख सकते हैं, अभी ये पास पास ही है। और इन तीनों ही लाइन के अंदर डेली चेंजेस होते रहते हैं। अब यहाँ पर हम देखें डेली चार्ट के ऊपर वापस से, तो जो इसका जो सपोर्ट एरिया और रजिस्टर हम वो दोनों ही देख लेते हैं, जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकता है। जैसे कि हमने चर्चा की, प्राइस अभी बिल्कुल बीच में खड़ा है और तो यहाँ पर अभी देखें तो अगर कुछ लेवल्स को पार कर दे तो तेज़ी आ सकती है, अदरवाइज इसके अंदर अगर मार्केट के अंदर कंसोलिडेशन रहा तो कंसोलिडेशन इसके अंदर भी हो सकता है और खास करके ये लेवल इसको ऊपर भी नज़र रख सकते हैं। देखिए लॉन्ग टर्म के लिए तो अच्छा रह सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये जो ग्यारह सौ नब्बे रुपये के आसपास का इसने लो टच किया था, जब तक इसके ऊपर है तब तक जो है एक तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर ये लो को तोड़ा तो नीचे में ग्यारह सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। ग्यारह सौ से लेकर एक हज़ार और पचास रुपये के आसपास का जोन, थोड़ा सा लंबे समय की बात करें तो। लेकिन अगर कुछ लेवल्स को पार कर दे, पहले तो ये लेवल और उसके बाद जो है ये तेरह सौ रुपये का लेवल, इसको ये पार कर दे तब जो है तेरह सौ साठ रुपये जो इसने प्रीवियस हाई बनाया था उसको वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। और ये इसको अगर पार किया तो जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो ये चौदह सौ पचास रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है अगर मार्केट का साथ रहा तो। अब सपोर्ट और रजिस्टर इसके देख लेते हैं, वो जो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं, क्योंकि एक सपोर्ट अगर नीचे की तरफ टूटता है तो जो दूसरा सपोर्ट होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। एक सपोर्ट ऊपर की तरफ टूटता है तो जो उसके बाद एक सपोर्ट नहीं बल्कि एक रजिस्टेंस अगर ऊपर की तरफ पार होता है तब जो दूसरा रजिस्टेंस होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है, कोई भी शेयर हो, ऐसा मुझे लग रहा है। तो सपोर्ट और जो रजिस्टेंस होते हैं वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। अभी यहाँ पर जो है दिख रहा है मंगलवार को तेज़ी की कोशिश तो कर सकता है। पहले अगर देखें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ऊपर में तेरह सौ रुपये के आसपास अगर गया तो वहाँ पर एक छोटा सा रजिस्टेंस फेस कर सकता है। नीचे में अगर देखें तो बारह सौ पचास अगर नीचे आता है तो यहाँ पर इसको जो है एक सपोर्ट मिल सकता है। तो ये एक जो है ट्रेडिंग रेंज इसकी रह सकती है। इन राउंड फिगर नंबर देखें दो चार रुपये ऊपर नीचे भी रख सकते हैं। अब यहाँ पर जो सपोर्ट दिख रहा है पहले उसकी बात कर लेते हैं। नज़दीकी सपोर्ट जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो बारह सौ पचास, उसके बाद देखें तो बारह सौ बीस रुपये के आसपास का जोन और उसके नीचे जो है ग्यारह सौ अस्सी रुपये के आसपास का जोन यहाँ पर दिख रहा है एज अ सपोर्ट। शॉर्ट टर्म की बात करें तो रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन नज़दीकी तेरह सौ, उसके बाद देखें तो तेरह सौ तीस रुपये के आसपास का जोन और उसके बाद देखें तो तेरह सौ साठ जो कि इसने प्रीवियसली हाई बनाया था। ये हाई को अगर ब्रेक करता है तो अब इसके अंदर जो है वापस से एक और अच्छी तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। तो मंगलवार को इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है और अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और हमारे दूसरे वीडियोस भी जरूर देखा करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.